Hi everyone, welcome to my channel and welcome to Java beginners course. Last lecture में हमने समझा था कि java में वेरिएबल्स कैसे बनाते हैं, वेरिएबल्स के टाइप्स क्या होते हैं, डेटा टाइप्स क्या होते हैं java में एंड टाइप कास्टिंग क्या होती है। इस लेक्चर में हम समझेंगे कि डेटा टाइप्स पे हम क्या क्या ऑपरेशंस कर सकते हैं एंड java में किस किस टाइप्स के ऑपरेशंस होते हैं जो हम कंडीशनल स्टेटमेंट्स में भी यूज़ करते हैं। अगर आपने लास्ट लेक्चर नहीं देखा है तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा। देखो वो लेक्चर बहुत ही इंपॉर्टेंट है because अभी जो हम समझेंगे वो काफ़ी ज़्यादा डिपेंड करेगा टाइप कास्टिंग पे भी एंड डेटा टाइप्स पे भी। तो उस लेक्चर को आप ज़रूर देख लेना। अब वीडियो स्टार्ट करते हैं। java में हमारे पास काफ़ी सारे टाइप्स के Arithmetic Operations होते हैं। ये ऑपरेशंस हम डेटा टाइप्स पे करते हैं। देखो सबसे पहले हमारे पास एडिशन ऑपरेटर है, इसमें हम दो वैल्यूज़ को ऐड कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर वन प्लस टू किया एंड इसकी वैल्यू मैंने सेव की है sum of two numbers variable में। सिमिलरली मैं सब्ट्रैक्ट भी कर सकता हूँ। अब जैसे आप देख रहे हैं कि वन एक इंटीजर है, टू भी इंटीजर है एंड जो वेरिएबल मैंने बनाया है ये भी एक इंटीजर है। इसका मतलब है कि मैं वन की जगह यहाँ पर एक वेरिएबल को भी यूज़ कर सकता हूँ। जैसे मेरे पास दो इंटीजर के वेरिएबल है, मैं दोनों को यूज़ कर सकता हूँ यहाँ पर एंड मैं वेरिएबल्स में Arithmetic Operations कर सकता हूँ। देखो यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है कि ये डेटा टाइप इंटीजर है एंड ये दोनों वेरिएबल्स भी इंटीजर हैं। लेट्स से मैं यहाँ पर एक बिग नंबर लेता हूँ जिसकी डेटा टाइप लॉन्ग है एंड नंबर को रिप्लेस कर देता हूँ बिग नंबर से। अब आप देख रहे हो कि ये एक इंटीजर है, ये एक बिग नंबर है एंड जो डेटा सेव हो रहा है वो इंटीजर में सेव हो रहा है, बट यहाँ पर एक एरर शो हो रहा है। तो आईडी बता रहा है कि मुझे इसको कास्ट करना होगा इंटीजर में। देखो ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि ये दोनों डिफरेंट डेटा टाइप्स हैं। देखो जब हम दो डिफरेंट डेटा टाइप्स के बीच में Arithmetic Operations करते हैं तो जिस डेटा टाइप की ज़्यादा प्रेफरेंस होती है कंपाइलर उसी डेटा टाइप को चूज करता है। मतलब जैसे ये एक इंटीजर है एंड यहाँ पे एक लॉन्ग नंबर है, अब लॉन्ग की ज़्यादा प्रेफरेंस है तो जो रिजल्ट होगा इस ऑपरेशन का वो लॉन्ग में आएगा। तो लेट्स से अगर मैं कास्टिंग हटा के यहाँ पे लॉन्ग कर देता हूँ तो आप देख रहे हो कि एरर अब चला गया because इसका जो रिजल्ट आ रहा है वो लॉन्ग में आ रहा है because integer and long में लॉन्ग की ज़्यादा प्रेफरेंस होती है। सिमिलरली हम मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं टू नंबर्स को, उसके लिए हम एस्ट्रिक सिंबल का यूज़ करते हैं एंड हम डिवाइड भी कर सकते हैं। डिवाइड के लिए हम बैक स्लैश का यूज़ करते हैं। देखो यहाँ पर भी एक इंपॉर्टेंट इंटरव्यू क्वेश्चन होता है। लेट्स से अगर मैं फाइव को टू से डिवाइड करता हूँ तो मुझे पता है रिजल्ट में टू पॉइंट फाइव आता है। अब जैसे ये इंटीजर है तो पॉइंट की वैल्यू तो इंटीजर में सेव नहीं होती, इसीलिए पॉइंट फाइव डिस्कार्ड हो जाता है एंड रिजल्ट में हमें सिर्फ इंटीजर वैल्यू ही मिलेगी। अगर मुझे इसे पॉइंट में भी सेव करना है तो मुझे क्या करना होगा, लेट्स से इसको मैं फ्लोट में कन्वर्ट करता हूँ। एक बार कोड को रन करके देखते हैं। देखो जैसे आप देख रहे हो कि यहाँ पर टू पॉइंट फाइव रिजल्ट आएगा बट स्टिल मुझे टू पॉइंट ज़ीरो मिल रहा है, मतलब पॉइंट फाइव की वैल्यू अभी भी डिस्कार्ड हो जा रही है। तो देखो ऐसा इसलिए हो रहा है because five भी एक इंटीजर है एंड टू भी एक इंटीजर है, तो इन दोनों को अगर हम डिवाइड करेंगे तो रिजल्ट भी इंटीजर में आएगा। अब, अब क्या हो रहा होगा कि रिजल्ट टू आ रहा होगा। तो इस इंटीजर रिजल्ट को हम फ्लोट डेटा टाइप में सेव कर रहे हैं, इसीलिए 2.0 हमें रिजल्ट मिल रहा है। अगर हमें इसका एक्चुअल रिजल्ट चाहिए तो हमें इन दोनों की डेटा टाइप को चेंज करना होगा। लेट्स से अगर मैं इन दोनों को फ्लोट में कन्वर्ट कर देता हूँ एंड फिर कोड को रन करता हूँ तो आप देख रहे हो कि यहाँ पे 2.5 प्रिंट हो रहा है। यहाँ पर एक और कंसेप्ट यूज़ कर सकते हैं, जैसे हमने ऊपर समझा था कि अगर दो डिफरेंट डेटा टाइप्स हैं, जैसे इंटीजर है एंड लॉन्ग है, तो लॉन्ग की ज़्यादा प्रेफरेंस होगी, तो इसलिए रिजल्ट लॉन्ग में मिलेगा। सिमिलरली अगर मैं इसे इंटीजर में रखता हूँ एंड सेकेंड नंबर को मैं फ्लोट में कन्वर्ट कर देता हूँ तो फ्लोट एंड इंटीजर में फ्लोट की ज़्यादा प्रेफरेंस होती है, तो इन दोनों को जब हम डिवाइड करेंगे तो फ्लोट में रिजल्ट आएगा, मतलब 2.5 आएगा। एंड जैसे हमने यहाँ पे वेरिएबल फ्लोट का ही बनाया है तो 2.5 फ्लोट वेरिएबल में सेव हो जाएगा। तो जैसे आप देख रहे हो कि रन करने के बाद भी 2.5 प्रिंट हो रहा है। हमारे पास मॉड ऑपरेटर भी होता है। मॉड का मतलब होता है कि अगर हम फोर को टू से डिवाइड कर रहे हैं तो रिमाइंडर में हमें क्या मिलेगा। एक बार कोड को रन करके देख लेते हैं। तो जैसे आप देख रहे हो कि अगर फोर को हम टू से डिवाइड करेंगे तो ज़ीरो रिमाइंडर आता है। लेट्स से अगर इस नंबर को नाइन करते हैं एंड यहाँ पर नाइन को सेवन से डिवाइड करते हैं एंड प्रिंट करके देखते हैं, तो जैसे आप देख रहे हो कि रिमाइंडर टू आ रहा है। जनरली मॉड ऑपरेटर हम ज़्यादा यूज़ नहीं करते हैं कोडिंग में जब हम ऐप्स बना रहे होते हैं, बट इसका यूज़ काफ़ी ज़्यादा आता है अगर हम डी एस एल्गो के क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। कुछ और ऑपरेटर भी होते हैं हमारे पास जो मोस्टली हम डी एस एल्गो के क्वेश्चन में यूज़ करते हैं, जैसे इंक्रीमेंट एंड डिक्रीमेंट। लेट्स से मेरे पास एक नंबर है, अब उस नंबर को मुझे प्लस वन करना है, मतलब some number equals to some number plus one, right. अब यहाँ पर क्या हो रहा है, जो नंबर है वो वन से इंक्रीमेंट हो रहा है, तो इसको शॉर्ट फॉर्म में लिखने के लिए बस हम प्लस प्लस कर सकते हैं। मतलब ये एक इंक्रीमेंट ऑपरेटर है, ये इसका काम है कि इस नंबर पे प्लस वन कर देना है। अब दो टाइप्स के इंक्रीमेंट होते हैं, प्लस प्लस हम एंड में भी लगा सकते हैं एंड पहले भी लगा सकते हैं वेरिएबल के। अब इनमें थोड़ा सा डिफरेंस होता है, कोड को एक बार रन करके समझते हैं। लेट्स से मैं सम नंबर को प्रिंट कर रहा हूँ जिसमें मैंने वन सेव किया है, तो आप देख रहे हो वन प्रिंट हो रहा है। अब मैंने यहाँ पे प्लस प्लस कर दिया, अब मैं फिर से प्रिंट कर रहा हूँ, तो आप देख रहे हो यहाँ पे फिर से वन हो रहा है। तो बेसिकली क्या हो रहा है यहाँ पर कि जब मैं प्रिंट कर रहा हूँ सम नंबर, तो पहले उसकी वैल्यू थी वन, उसके बाद उसकी वैल्यू हो जाएगी टू। मतलब जब मैंने प्रिंट किया तब तक वो वन ही था, उसके बाद उसमें प्लस वन हुआ है। मतलब अगर मैं इस स्टेटमेंट को फिर से रन करूँ, मतलब सम नंबर जो था उसको मैंने पहले वन था, प्लस प्लस किया, पहले रन किया तो वो वन ही रहेगा, उसके बाद वो अपने आप टू हो जाएगा, क्योंकि मैंने लास्ट में इंक्रीमेंट ऑपरेटर का यूज़ किया है। एक बार रन करके देखते हैं। तो जैसे आप देख रहे हो कि पहले वन आ रही है, उसके बाद उसकी वैल्यू टू हो जा रही है, मतलब इंक्रीमेंट ऑपरेटर एक स्टेप बाद जाके उसकी वैल्यू को इंक्रीमेंट करता है। अगर मैं इसको पहले ही प्लस प्लस कर दूं तो मतलब इसकी वैल्यू पहले ही प्लस वन हो जाएगी, उसके बाद प्रिंट स्टेटमेंट रन होगा। तो जैसे आप देख रहे हो कि दोनों टाइम टू प्रिंट हो रहा है, मतलब इसकी वैल्यू में पहले ही वन इंक्रीमेंट हो गया है। सिमिलरली मेरे पास डिक्रीमेंट ऑपरेटर्स भी होते हैं, मतलब सिंपली मैं माइनस माइनस कर सकता हूँ तो वो डिक्रीमेंट हो जाता है, एंड हम उसको एंड में भी लगा सकते हैं, पहले भी लगा सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन द सिचुएशंस. उसके बाद मेरे पास एक असाइनमेंट ऑपरेटर होते हैं जो plus equals to one minus equals to one. इसका मतलब होता है कि लेट्स से अगर मेरे पास एक नंबर है, उसको मुझे टेन से मल्टीप्लाई करना है तो मैं ऐसे करूंगा, राइट। अब आप देख रहे हो थोड़ा सा ज़्यादा कोड लिखना पड़ रहा है मुझे यहाँ पर। इसका एक शॉर्टकट है मेरे पास कि यहाँ पे मल्टीप्लाई इक्वल्स टू कर दूं अगर मैं, तो वो यही काम करेगा, मतलब इस नंबर पे वो टेन मल्टीप्लाई कर देगा। सिमिलरली मैं डिवाइड भी कर सकता हूँ एंड मैं प्लस भी कर सकता हूँ एंड माइनस भी कर सकता हूँ। यहाँ पे कोई भी वैल्यू आ सकती है, जैसे यहाँ पर माइनस माइनस में प्लस प्लस में सिर्फ वन ऐड होता था और कुछ नहीं ऐड होता था, बट असाइनमेंट ऑपरेटर में हम कोई भी वैल्यू ऐड कर सकते हैं। लेट्स से मुझे कुछ भी वैल्यू ऐड करनी है यहाँ पर, तो मैं कोई भी वैल्यू यहाँ पर ऐड कर सकता हूँ। जैसे आप देख रहे हो इवन टेन की जगह मैं कुछ भी मल्टीप्लाई कर सकता हूँ। बस इस स्टेटमेंट का एक शॉर्ट फॉर्म है। अब हमारे पास कुछ कंपैरिजन ऑपरेटर्स आ जाते हैं एंड लॉजिकल ऑपरेटर्स। ये दोनों ऑपरेटर्स मोस्टली हम कंडीशनल स्टेटमेंट्स में यूज करते हैं, जैसे if else में या स्विच स्टेटमेंट्स में, इवन लूप्स में भी हम ये स्टेटमेंट्स यूज कर सकते हैं। पहले समझते हैं कि इन ऑपरेटर्स का क्या फंक्शन होता है। लेट्स से मेरे पास एक बुलियन है जिसमें मैं ट्रू एंड फॉल्स सेव करता हूँ एंड लेट्स से मैं सेव करना चाहता हूँ कि कोई नंबर टू से डिविजिबल है या नहीं है। लेट्स से अगर मैं फोर को टू से डिवाइड करूंगा तो ये कंप्लीटली डिवाइड हो जाएगा, मतलब इसका रिमाइंडर जीरो आएगा, तो मुझे पता है कि ये डिविजिबल है। लेट्स से मेरे पास एक इनपुट नंबर है फोर, उसको मुझे टू से डिवाइड करना है। यहाँ पर मैं मॉडुलस ऑपरेटर का यूज कर सकता हूँ। अगर मेरे पास एक इनपुट नंबर है, मैं मॉड ले सकता हूँ उसका टू के साथ, मतलब कि अगर उसको टू से डिवाइड करोगे तो क्या रिमाइंडर आएगा या नहीं आएगा, मतलब ये रिमाइंडर जीरो होगा या इसमें कोई वैल्यू सेव्ड होगी। तो अगर मुझे पता करना है कि कोई नंबर टू से डिविजिबल है तो मैंने मॉडुलस ऑपरेटर का यूज किया। अब मुझे सिर्फ बुलियन प्रिंट करना है, मतलब मुझे ट्रू एंड फॉल्स प्रिंट करना है, तो मैं कंपैरिजन ऑपरेटर का यूज कर सकता हूँ। मतलब ये remainder should be equals to equals to zero, मतलब इस रिमाइंडर की वैल्यू जीरो के इक्वल है, तो यहाँ पर ट्रू आ जाएगा, अगर इक्वल नहीं है तो यहाँ पर फॉल्स आ जाएगा। एक बार प्रिंट करके देखते हैं। तो जैसे आप देख रहे हो कि यहाँ पे ट्रू प्रिंट हो रहा है, मतलब फोर जो है वो कंप्लीटली टू से डिविजिबल है। अगर यहाँ पे मैं फाइव सेव करता हूँ एंड फिर कोड को रन करता हूँ तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि फॉल्स आ रहा है, मतलब यहाँ पे जो रिमाइंडर था वो वन आया था जब मैंने टू से डिवाइड किया and one is not equals to zero, तो इसीलिए यहाँ पर फॉल्स सेव हो गया एंड फॉल्स प्रिंट हो गया। अब यहाँ पर आप एक चीज सोच रहे होगे कि डबल इक्वल टू क्यों लगाया, मैं सिंगल इक्वल्स टू क्यों नहीं लगा सकता, या फिर मैं इक्वल्स क्यों नहीं लिख सकता हूँ, ऐसा कुछ। तो ये सिर्फ एक JAVA का ऑपरेटर है, मतलब जब हम इक्वल टू लगाते हैं तो मतलब हम कोई वैल्यू सेव कर रहे हैं, एंड जब हम डबल इक्वल टू लगाते हैं तो मतलब हम कंपेयर कर रहे हैं। बाकी कोडिंग लैंग्वेजेस में हो सकता है थोड़ा डिफरेंट हो, हो सकता है कोई कोडिंग लैंग्वेज हो जिसमें सिर्फ इक्वल लिखना होता होगा, किसी कोडिंग लैंग्वेज में हो सकता है ट्रिपल इक्वल टू लगाना होता होगा, तो ये लैंग्वेज टू लैंग्वेज वेरी कर सकता है। JAVA में हम डबल इक्वल टू लगाते हैं कंपेयर करने के लिए। सिमिलरली हमारे पास काफी सारे ऑपरेटर्स होते हैं। तो लेट्स से ये रिमाइंडर है, मुझे मुझे पता है कि अगर मैं टू से डिवाइड कर रहा हूँ किसी भी नंबर को तो उसका रिमाइंडर या तो जीरो आ सकता है, मतलब कंप्लीटली डिविजिबल है, या तो वन आ सकता है, मतलब कंप्लीटली डिविजिबल नहीं है। तो सिमिलरली मैं नॉट इक्वल टू लगा सकता हूँ, नॉट इक्वल्स टू वन। तो इसका मतलब होता है कि remainder should not be equal to one. तो कोड को एक बार रन करते हैं, तो जैसे आप देख रहे हो यहाँ पे फॉल्स आ रहा है। अगर मैं यहाँ पे फोर सेव कर लेता हूँ तो यहाँ पे ट्रू आ रहा है। इसका मतलब रिमाइंडर जो भी है वो वन नहीं होना चाहिए। अगर वन नहीं होगा तो जीरो ही होगा, बिकॉज हम टू से डिवाइड कर रहे हैं, इसलिए हम इस ऑपरेटर का भी यूज कर सकते हैं। सिमिलरली हमारे पास ग्रेटर देन इक्वल टू का ऑपरेटर होता है, मतलब remainder is greater than equal to वन, राइट। फिर हम लेस देन इक्वल टू का ऑपरेटर होता है, अब ग्रेटर देन का ऑपरेटर भी होता है, मतलब सिर्फ ग्रेटर होगा इक्वल नहीं होगा, एंड लेस देन का भी ऑपरेटर होता है, मतलब सिर्फ लेस देन होगा। इसको हम अच्छे से समझेंगे जब हम कंडीशनल स्टेटमेंट का यूज कर रहे होंगे। अभी हो सकता है ये एक अच्छी एग्जांपल नहीं है समझने के लिए, बट जब हम कंडीशनल स्टेटमेंट्स का यूज करेंगे तो ये ऑपरेटर्स हमें काफी आसानी से समझ में आ जाएंगे। सिमिलरली हमारे पास लॉजिकल ऑपरेटर्स भी होते हैं। लेट्स से मेरे पास है कि is divisible by two and divisible by three. अब कोई नंबर है जो टू से भी डिविजिबल होना चाहिए एंड थ्री से भी होना चाहिए। लेट्स से एक इनपुट नंबर है, ये टू का रिमाइंडर हो गया मेरे पास एंड ये थ्री का रिमाइंडर हो गया। और लेट्स से एक इनपुट नंबर है वो टू से भी डिविजिबल होना चाहिए कंप्लीटली एंड थ्री से भी डिविजिबल होना चाहिए। तो यहाँ पर मैं क्या करूंगा, पहले मैं देखूंगा रिमाइंडर, जो टू वाला रिमाइंडर है वो इक्वल्स टू इक्वल्स टू जीरो होना चाहिए एंड थ्री वाला जो रिमाइंडर है वो भी जीरो होना चाहिए। मतलब दोनों कंडीशंस ट्रू होनी चाहिए, तभी एक नंबर होगा वो टू से भी डिविजिबल होगा एंड थ्री से भी डिविजिबल होगा। तो इसके लिए मैं लॉजिकल ऑपरेटर यूज कर सकता हूँ। मतलब यहाँ पे जो एंड लगाया मैंने, इसमें डबल एंड मेरे को लगाना पड़ेगा। एंड कोड को एक बार रन करके देखते हैं। तो जैसे आप देख रहे हो कि जो फोर है वो टू से तो डिविजिबल है बट थ्री से डिविजिबल नहीं है। लेट्स से अगर मैं यहाँ पे सिक्स यूज करता हूँ तो ट्रू आ रहा है, मतलब ये सिक्स जो है वो टू से भी डिविजिबल है एंड थ्री से भी डिविजिबल है। अगर मैं यहाँ पे नाइन यूज करता हूँ तो फॉल्स आ रहा है, मतलब टू से डिविजिबल नहीं है नंबर बट थ्री से है, तो जो रिमाइंडर टू वाला होगा वो तो जीरो नहीं होगा बट थ्री वाला जीरो होगा। और एंड का मतलब है कि दोनों ट्रू होने चाहिए, मतलब ये भी ट्रू होना चाहिए एंड ये भी ट्रू होना चाहिए। लेट्स से अगर मुझे एंड की जगह और यूज करना है, और का मतलब है कि चाहे थ्री से डिविजिबल हो या टू से डिविजिबल, दोनों में से किसी एक से भी अगर डिविजिबल है तो ट्रू प्रिंट हो जाए। तो एंड की जगह मैं और ऑपरेटर का यूज करूंगा। एंड एक बार कोड को रन करते हैं तो जैसे आप देख रहे हो ट्रू आ रहा है, मतलब टू से डिविजिबल नहीं है बट थ्री से डिविजिबल है। तो अगर दोनों में से एक भी ट्रू होगा तो ट्रू सेव हो जाएगा। तो लेट्स से अगर मैं टेन इनपुट नंबर लेता हूँ जो टू से डिविजिबल है बट थ्री से नहीं है, कोड को रन करते हैं तो, तो जैसे आप देख रहे हो कि यहाँ पे ट्रू आ रहा है, मतलब टू से डिविजिबल है नंबर, थ्री से नहीं है। बट जैसे आप देख रहे हो कि यहाँ पे हमने और ऑपरेटर का यूज किया, मतलब दोनों में से किसी एक में अगर ट्रू आ रहा है तो यहाँ पे ट्रू सेव हो जाएगा। देखो ये जो ऑपरेटर्स हैं, comparison operators and logical operators, ये मोस्टली यूज होते हैं कंडीशनल स्टेटमेंट्स में या लूप्स में। तो इनको हम अच्छे से समझेंगे जब हम कंडीशनल स्टेटमेंट यूज कर रहे होंगे। नेक्स्ट लेक्चर में मोस्टली हम कंडीशनल स्टेटमेंट्स एंड लूप्स के बारे में समझेंगे। आई होप आपने इस लेक्चर में कुछ नया सीखा होगा। अगर आपके कुछ डाउट्स हैं या फीडबैक हैं तो ज़रूर कमेंट करना। एंड अगर आपने पिछले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो उनको भी एक बार चेक कर लेना, उनमें भी हमने काफ़ी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट सीखे हैं।